Hi everyone, welcome back to another video. ये हमारे पास React dot J S project series की फोर्थ वीडियो है, जिसके अंदर हम एक न्यू प्रोजेक्ट क्रिएट करने वाले हैं जो कि हमारे पास है greeting app का। ठीक है, तो इसमें हम सबसे पहले जो है ना अपने प्रोजेक्ट का ओवरव्यू देख लेते हैं कि एक्चुअली इस वीडियो के अंदर हम क्या चीज़ क्रिएट करने वाले हैं। उसके बाद हम डिस्कस करेंगे कि इस प्रोजेक्ट को करने के बाद आपको क्या क्या चीज़ें लर्न करने को मिलेंगी। तो चलिए सबसे पहले इसका ओवरव्यू देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हम कुछ इस टाइप की एप्लीकेशन क्रिएट करने वाले हैं, जिसके अंदर हमारे पास एक इनपुट फील्ड होगी और उसके साथ हमारे पास जो है ना एक बटन होगा। ठीक है, अब इनपुट फील्ड में के अंदर जो है ना यूज़र अपना नेम इंटर करेगा और जैसे बटन के ऊपर क्लिक करेगा तो उसे यहाँ पे जो है ना ग्रेटिंग का मैसेज मिल जाएगा। तो यहाँ परफॉर्म करके भी देख लेते हैं। जैसे यहाँ पे मैं राइट करता हूँ हनी और ग्रेटिंग मी पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देखो हेलो हनी के यहाँ पे हमें मैसेज एक शो हो गया है। ठीक है, उसके बाद इसके अंदर हमने एक दो चीज़ें और जो है ना ऐड की है, जैसे कि जहाँ पे जो है ना यूज़र एम्प्टी इनपुट को जो है ना सबमिट करता है तो उसकी यहाँ पे एरर शो हो जाएगा। ठीक है, जैसे मैं करता हूँ ग्रेट मी पे क्लिक, तो यहाँ पे देखो हमने एम्प्टी स्ट्रिंग इनपुट को जो है ना सेंड किया था, तो यहाँ पे देखो उसने एरर शो किया, please enter a valid name. उसके बाद अगर यहाँ पे एम्प्टी स्पेसेस दे देता है, ठीक है, वाइट स्पेसेस जो हम दे देते थे, अगर ये यूज़र इंटर कर देता है तो हम जब क्लिक करेंगे तो हमें अगेन मिलेगा यहाँ पे please enter a valid name. ठीक है, जब तक यूज़र यहाँ पे वैलिड नेम इंटर नहीं करेगा तो हमारी एप्लीकेशन उसको जो है ना प्रॉपर यहाँ पे आंसर नहीं देगी। ठीक है, एरर शो करा देगी। तो यहाँ पे देखो अहमद राइट किया है तो यहाँ पे हेलो अहमद आ चुका है। अब इसके बाद हम देखते हैं कि इस प्रोजेक्ट को करने से जो है ना हम क्या क्या चीज़ें लर्न कर सकते हैं। सबसे पहली चीज़ है कि हम स्टेट मैनेजमेंट, यानी कि हम अपनी React एप्लीकेशन के अंदर स्टेट को मैनेज कर सकते हैं, यानी कि हम किस तरह इनपुट की वैल्यू को मैनेज करेंगे, जो हमारे पास ग्रेटिंग का मैसेज यहाँ पे शो हो रहा है इसको हम किस तरह मैनेज करेंगे, और एरर मैसेज जो हमें डिस्प्ले होता है उसको मैनेज करेंगे। ठीक है, सेकंड हमारे पास आता है इवेंट हैंडलिंग। अब इसमें क्या होगा कि इवेंट हैंडलिंग जहाँ पे परफॉर्म हो रहा है, जैसे यानी कि हम जो है ना इनपुट फील्ड से वैल्यू को कैप्चर कर रहे हैं और ऑन क्लिक इवेंट लगा रहे हैं, यानी क्लिक इवेंट बटन के ऊपर लगा रहे हैं, ये हम कैसे कर सकते हैं React के अंदर। उसके बाद जो है ना कंडीशनल रेंडरिंग हम किस तरह परफॉर्म कर सकते हैं अपने React के अंदर, ये आपको लर्न करने को मिलेगा। उसके बाद जो है ना इनपुट वैलिडेशन किस तरह कर सकते हैं अपनी React एप्लीकेशन के अंदर, ये आपको चीज़ें सीखने को मिलेंगी इस प्रोजेक्ट के अंदर। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए इस प्रोजेक्ट को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे जो है ना मैंने अपना कोड एडिटर ओपन कर लिया है और इसके अंदर जो है ना मैंने अपनी React एप्लीकेशन जो है उसको भी क्रिएट कर लिया है। आप जो है ना स्क्रीन पे शो रही होगी आपको कमांड, इस कमांड से जो है ना आप अपनी React एप्लीकेशन को क्रिएट कर सकते हो। उसके बाद जो है ना जब मैंने इस एप्लीकेशन को रन किया है तो आपको जो है ना फर्स्ट टाइम आपको ये इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा। ठीक है, उसके बाद हमने अब क्या करना है, हमने अपनी जो है ना ग्रेटिंग एप्लीकेशन क्रिएट करनी है। तो मैं अगेन जाऊँगा वी एस कोड के अंदर और यहाँ पे हम जाएंगे एस आर सी फोल्डर के अंदर। एस आर सी फोल्डर के अंदर जाने के बाद हम जाएंगे ऐप डॉट जे एस के अंदर और यहाँ पे हमें जो जो है ना बेसिक कोड मिलता है जब हम अपनी एप्लीकेशन को क्रिएट करते हैं उसको यहाँ से मैं रिमूव कर दूंगा। जहाँ से हेडर को सिलेक्ट करूँगा और हेडर जहाँ पे क्लोज हो रहा है यहाँ तक इसको मैं क्लोज रिमूव कर दूंगा। अब इसके अंदर जो है ना मैं एच वन राइट करता हूँ और यहाँ पे मैं राइट करता हूँ ग्रेटिंग।
ऐप। उसके बाद जो है ना हम यहाँ पे जो है ना इंपोर्ट कर रहे हैं लोगो एस पी जी, इसको भी हम रिमूव कर देंगे, ये हमें नहीं चाहिए। अब इसको मैं सेव करता हूँ और अगेन जाते हैं ब्राउज़र के ऊपर, तो यहाँ पे देखो हमारे पास greeting app नाम से जो है ना टेक्स्ट आ चुका है, यानी कि हमारी एप्लीकेशन अभी भी प्रॉपर वर्क कर रही है। अब उसके बाद हम क्या करेंगे, हम जो है ना मैं यहाँ पे सी एस एस भी जो है ना पेस्ट कर देता हूँ। मैं app dot C S S में जाता हूँ और यहाँ पे हमारे पास जितनी भी सी एस एस आ रही है बाय डिफ़ॉल्ट जो हमें मिलती है, इसको मैं यहाँ से रिमूव करता हूँ और उसके बाद जो है ना मैंने जहाँ पे कॉपी की हुई है सी एस एस, उसको मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। अब इसमें मैंने क्या कॉपी की हुआ है, सबसे पहले जो है ना ऐप हमारे पास मेन है, उसके बाद मैंने ग्रेट ऐप नाम से एक क्लास अपनी एप्लीकेशन के अंदर बनाई है, वो मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया है, क्योंकि हम जो है ना फोकस करेंगे अपनी React कोड के ऊपर, सी एस एस के ऊपर जो है ना हम इतना फोकस नहीं करेंगे। जो सी एस एस का कोड है ये सारा आपको मैं प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है, गिटहब अकाउंट पे, और उसका लिंक जो है ना डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। और ये जो हमारा प्रोजेक्ट्स है, इस सारे प्रोजेक्ट का कोड भी आपको मेरे गिटहब अकाउंट पे मिल जाएगा, तो वहाँ से आप जो है ना डाउनलोड भी कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे मैंने रैपर क्लास बनाई है, फिर उसको मैंने स्टाइल किया है, देन जो है ना इसके अंदर इनपुट बॉक्स जो हम यूज़ करेंगे उसको मैंने यहाँ पे जो है ना डिज़ाइन किया है, H one H two input, ठीक है, और बटन को यहाँ पे। तो ये सारी सी एस एस जो है ना आपको मिल जाएगी मेरे गिटहब अकाउंट पे, ठीक है, तो आपने इसकी टेंशन नहीं लेनी। उसके बाद मैं क्या करूँगा, मैं इस app dot C S S को यहाँ से रिमूव करता हूँ। अब मैं क्या करूँगा, एस आर सी फोल्डर के अंदर जो है ना एक फोल्डर क्रिएट करूँगा कंपोनेंट नाम से। सॉरी, यहाँ पे हमने फोल्डर क्रिएट करना है, तो मैं यहाँ पे न्यू फोल्डर सेलेक्ट करूँगा और यहाँ पे मैं राइट करूँगा कंपोनेंट्स। अब इस फोल्डर के अंदर हम एक न्यू फाइल क्रिएट करेंगे जिसको मैं नाम दूंगा greeting app dot J S X. अब इस फाइल के अंदर जो है ना इसको मैं यहाँ से आप एक्सप्लोरर को क्लोज करता हूँ। अब इस greeting app के अंदर हम एक कंपोनेंट अपना क्रिएट करेंगे। यहाँ पे मैं राइट करता हूँ R A F C, enter press करता हूँ, हमारे पास यहाँ पे कंपोनेंट क्रिएट हो चुका है। अब इस कंपोनेंट के अंदर जो है ना हम React फ्रेगमेंट का यूज़ करेंगे सबसे पहले। उसके बाद यहाँ पे जो है ना हम क्या करेंगे, हम सिंपल एच वन राइट कर देते हैं फिलहाल, और यहाँ पे मैं एच वन के अंदर राइट करता हूँ greeting app, सेव करता हूँ और अगेन जाता हूँ ऐप डॉट जी एस के अंदर, और यहाँ पे अब जो हमने ये फाइल क्रिएट किया यानी कंपोनेंट क्रिएट किया है, इसको हम यहाँ पे इंपोर्ट कर लेंगे ऐप डॉट जी एस के अंदर। तो यहाँ पे मैं राइट करता हूँ इंपोर्ट greeting app, और यहाँ पे हमने इसको इंपोर्ट भी कर लिया। अब इसको हमने इंपोर्ट किया तो इसको हम यूज़ भी कर लेंगे। तो यहाँ पे एच वन यहाँ पे राइट किया है, यहाँ से मैं एच वन को रिमूव करता हूँ और उसके बाद यहाँ पे मैं जो है ना एक डिव लूँगा और डिव को यहाँ पे मैं क्लास दूंगा ग्रेट ऐप नाम से, ठीक है। और इसके अंदर जो है ना मैं अपने इस कंपोनेंट को यूज़ कर लूँगा। तो यहाँ पे मैं राइट करूँगा greeting app और इसको यहाँ से मैं क्लोज कर दूंगा, सेव करूँगा फाइल को और अगेन जाऊँगा ब्राउज़र में। तो यहाँ पे देखो हमें greeting app यहाँ से मिल चुकी है, ठीक है। अब ये सी एस एस देखो हमें कहाँ से मिली है, सी एस एस हमने जो है ना app dot C S S के अंदर यहाँ पे राइट की थी, जो यहाँ से मिल चुकी है, ठीक है। यहाँ पे देखो हमने ग्रेट ऐप नाम से एक क्लास यहाँ पे जो है ना स्टाइल की हुई है और यहाँ पे हमने जो है ना एक क्लास यहाँ पे ली हुई है, ठीक है। तो यहाँ से हमें सी एस एस मिल रही है, ये सी एस एस का कोड जो है ना सारा आपको मिल जाएगा।
उसके बाद जो है ना हाँ हमने क्या करना है, हम सिंपली जाएंगे यहाँ पे यानी ग्रेट ऐप डॉट जे के अंदर, जहाँ पे मैं एक्सप्लोरर को क्लोज कर देता हूँ ताकि आपको यहाँ से व्यू सही आए फाइल का। अब इसके अंदर जो है ना हम अपना स्ट्रक्चर क्रिएट करेंगे। सबसे पहले अपनी एप्लीकेशन का H T M L structure create करेंगे। तो यहाँ से मैं इस एच वन को रिमूव करता हूँ और उसके बाद यहाँ पे मैं जो है ना एक डिव ले लूँगा और डिव को मैं यहाँ से क्लास दूंगा रैपर। अब इस डिव के अंदर मैं जो है ना एक एच वन ले लूँगा और एच वन में मैं यहाँ पे राइट करूँगा greeting app. उसके बाद यहाँ पे मैं जो है ना एक और डिव लूँगा जिसके अंदर जो है ना मैं क्लास दूंगा इनपुट बॉक्स, और इस इनपुट बॉक्स के अंदर हम जो है ना एक इनपुट लेंगे और हम एक लेंगे बटन। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे राइट करता हूँ इनपुट टैग और इसके अंदर मैं यहाँ पे प्लेस होल्डर को भी यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ, इंटर your name. उसके बाद यहाँ पे हम एक बटन ले लेंगे, ठीक है। यहाँ पे मैं ले लेता हूँ बटन और बटन के अंदर जो है ना मैं यहाँ पे मैसेज शो करा देता हूँ ग्रेट मी, ठीक है। यहाँ तक हमारा काम जो है ना वो कंप्लीट हो चुका है। अब मैं यहाँ पे जाऊँगा ब्राउज़र के ऊपर, तो यहाँ पे चेक करो हमें यहाँ पे हेडिंग भी मिल चुकी है और इनपुट भी मिल चुकी है, ग्रेट मी भी मिल चुकी है, ठीक है। सी एस एस हमने ऑलरेडी यहाँ पे कॉपी पेस्ट करके रखी हुई है, इस वजह से जो है हमारा स्टाइल जो है ना ऑटोमेटिकली यहाँ पे बनता जा रहा है, ठीक है। अब इसके बाद हमने फंक्शनैलिटी ऐड करनी है, तो फंक्शनैलिटी के लिए हम अब क्या करेंगे, जहाँ पे मैं जो है ना यूज़ स्टेट का यूज़ करूँगा और इसमें जो है ना हम सबसे पहले जो है ना इनपुट जो वैल्यू हमारे पास आएगी इसके अंदर जो राइट करते हैं इसको हैंडल करेंगे, ठीक है। तो इसको हैंडल करने के लिए यहाँ पे मैं अगेन जाऊँगा वी एस कोड के अंदर और सबसे पहले इस React इंपोर्ट जो हमने किया है इसको मैं रिमूव करता हूँ। आप यहाँ पे इंपोर्ट कर भी सकते हो, नहीं भी कर सकते, ठीक है। यानी कि ये स्टेट में जो राइट करते हो कर भी सकते हो, नहीं भी कर सकते, कोई मसला नहीं है। यहाँ पे मैं राइट करता हूँ इंपोर्ट यूज स्टेट और हमने यहाँ से यूज स्टेट को इंपोर्ट कर दिया React से। अब यहाँ पे हम एक वेरिएबल क्रिएट कर लेते हैं कॉन्स्ट नेम और उसके बाद यहाँ पे हम सेट नेम कर देंगे, ठीक है। अब इसकी जो इनिशियल वैल्यू हमारे पास यूज स्टेट की होगी वो हमारे पास एक एम्प्टी स्ट्रिंग होगी। अब नेक्स्ट टाइम में क्या करेंगे, जो हमने इनपुट लिया है इसकी वैल्यू को हैंडल करेंगे। तो यहाँ पे मैं राइट करता हूँ एक फंक्शन हैंडल इनपुट वैल्यू। अब यहाँ पे मैं जो है ना कॉन्स्ट राइट करता हूँ और फंक्शन का नेम राइट करता हूँ हैंडल इनपुट वैल्यू। आप कोई भी फंक्शन का नेम यहाँ पे राइट कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे मैं एरो फंक्शन और इसके अंदर मैं क्या करूँगा, यहाँ पे जो हमारे पास वैल्यू आ रही हुई इनपुट की उसको हम जो है ना गेट करेंगे। तो यहाँ पे मैं जो है ना एक आर्गूमेंट यहाँ पे पास पैरामीटर पास करूँगा इवेंट नाम से और यहाँ पे मैं राइट करूँगा सेट नेम, ठीक है, सेट नेम। और इस सेट नेम फंक्शन हमारे पास है, इसके अंदर हम जो है ना राइट करेंगे इवेंट डॉट टारगेट डॉट वैल्यू ठीक है, यहाँ तक हमारा काम कंप्लीट हो चुका है। अब इस फंक्शन को जो है ना हम इनपुट के अंदर जो है ना यूज़ कर लेंगे तो यहाँ पे हम ऑन चेंज इवेंट लिसनर लगाएंगे और इसके अंदर जो है ना हम हैंडल इनपुट वैल्यू यहाँ पे पास कर देंगे। सेव करता हूँ फाइल को और उसके बाद हम एक और चीज़ यहाँ पे करेंगे, क्योंकि अब जब हम सेट नेम कर रहे हैं तो यहाँ पे इनपुट में जो चीज़ हम राइट करेंगे तो वो यहाँ पे सेट नेम में जाएगी और सेट नेम में यहाँ पे जो है ना हमारे यूज स्टेट में सेव हो जाएगी, तो वो नेम वेरिएबल में जाके सेव होगी, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम कंसोल में दिखा भी देते हैं नेम को कि क्या हमारी एप्लीकेशन प्रॉपरली वर्क कर रही है या नहीं। तो यहाँ पे मैं कंसोल डॉट लॉग के अंदर जो है ना इस नेम वेरिएबल को यहाँ पे पेस पास कर देता हूँ, ठीक है। अब मैं जाता हूँ अपने ब्राउज़र के ऊपर और अपना इसको इंस्पेक्ट करता हूँ। इंस्पेक्ट करने के बाद यहाँ पे मैं जाता हूँ कंसोल के अंदर, इसको एक बार रिलोड भी कर लेता हूँ। अब मैं जाऊँगा इनपुट फील्ड के अंदर। इनपुट फील्ड के अंदर जैसे यहाँ पे देखना मैं कोई भी वर्ड राइट करता हूँ तो यहाँ पे हमें मिलेगा कंसोल के अंदर। मैं यहाँ पे राइट करता हूँ एफ, तो यहाँ पे देखो कंसोल के अंदर हमें यहाँ पे एफ मिल चुका है। जैसे मैं यहाँ पे राइट करता हूँ जी, तो हमें यहाँ पे जी भी मिल रहा है, ठीक है। उसके बाद आर, आर भी हमें यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हम जो है ना इनपुट की वैल्यू को यहाँ पे गेट कर रहे हैं, ठीक है, यानी कि हैंडल उसको कर रहे हैं। अब हमें यहाँ पे जो इनपुट की वैल्यू मिल रही है, अब इसको हमने शो कराना है कि इसके अंदर अपने यहाँ पे मैसेज शो कराना है, ठीक है, यूज़र को। तो जैसे वो क्लिक करे इसके ऊपर यानी कि बटन के ऊपर, तो उसको यहाँ पे मैसेज शो हो जाए। तो ये अब हम करेंगे। मैं अगेन जाऊँगा वी एस कोड के अंदर और उसके बाद जो है ना कंसोल डॉट लॉग को यहाँ से मैं अभी कमेंट करता हूँ फिलहाल के लिए। और अगेन जो है ना यहाँ पे हम एक यूज स्टेट लेंगे, वेरिएबल क्रिएट करेंगे कॉन्स्ट, और इसमें हम सबसे पहले मैं राइट करता हूँ ग्रेटिंग, देन यहाँ पे मैं राइट करता हूँ सेट ग्रेटिंग। सबसे पहले हमारे पास जो ग्रेटिंग की वैल्यू होगी वो हमारे पास यूज स्टेट में इनिशियल वैल्यू जो है ना वो एम्प्टी स्ट्रिंग होगी। देन उसके बाद हम जो है ना इसको यहाँ पे सेट करेंगे। तो यहाँ पे मैं जो है ना राइट कर लेता हूँ हैंडल ग्रेटिंग मैसेज। अब यहाँ पे जो है ना मैं फंक्शन भी क्रिएट कर लेता हूँ कॉन्स्ट, देन उसके बाद यहाँ पे मैं राइट करता हूँ हैंडल ग्रेटिंग, सॉरी यहाँ पे मैं जी जो है ना कैपिटल में राइट करता हूँ ग्रेटिंग मैसेज। एंड मैसेज को यहाँ से हम रिमूव कर देते हैं, फंक्शन का नेम जो है ना हम थोड़ा स्मॉल में राइट कर देते हैं, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पे क्या करेंगे, अब यहाँ पे जो है ना हम सिंपली सेट कर देंगे अपनी ग्रेटिंग मैसेज को, ठीक है। तो यहाँ पे मैं राइट करूँ सेट ग्रेटिंग और इसके अंदर यहाँ पे मैं राइट करूँगा टेम्पलेट का यूज़ करूँगा, यहाँ पे हेलो और उसके बाद यहाँ पे जो हमारे पास नेम आ रहा है ये वाला, इस नेम को यहाँ पे मैं पास कर दूंगा, ठीक है। यहाँ पे मैं write like this name, save करता हूँ फाइल। उसके बाद हम क्या करेंगे, अब हैंडल ग्रेटिंग फंक्शन को भी हमने यहाँ पे यूज़ करना है, तो हम जाएंगे बटन के अंदर। बटन के अंदर हम अब यूज़ करेंगे on click event listener, on click. अब इसके अंदर जो है ना हम इस फंक्शन को पास कर देंगे हैंडल ग्रेटिंग।
उसके बाद मैं क्या करूँगा, हैंडल ग्रेटिंग तो हमने यहाँ पे जो है ना राइट कर दिया है। अब जो है ना इस जो नेम हमारे पास यानी कि ये ग्रेटिंग का मैसेज आएगा उसको भी हमने डिस्प्ले कराना है। तो उसको डिस्प्ले कराने के लिए मैं क्या करूँगा, अगेन जाऊँगा यहाँ पे अपने रिटर्न के अंदर और यहाँ पे स्ट्रक्चर के अंदर यहाँ पे मैं एक एच टू ले लूँगा, जिसके अंदर जो है ना यहाँ पे हम कुछ इस तरह ग्रेटिंग के वेरिएबल को राइट कर लेंगे, ठीक है। अब सेव करता हूँ एप्लीकेशन को, अगेन जाते हैं ब्राउज़र के ऊपर, ठीक है। इसको मैं रिलोड कर लेता हूँ, कंसोल को यहाँ पे मैं क्लोज़ करता हूँ। अब यहाँ पे देखना मैं राइट करता हूँ हनी, क्लिक करता हूँ ग्रेटिंग के ऊपर, तो यहाँ पे देखो हेलो हनी यहाँ पे हमें मिल रहा है, ठीक है। अब उसके बाद हमें यहाँ पे एक और चीज़ करनी है। अब हम यहाँ पे जो है ना एम्प्टी को स्ट्रिंग जो हमारे पास आ रही है यानी कि एम्प्टी इनपुट आ रही है, इसको हम सेंड करते हैं। तो यहाँ पे देखो हेलो में मिल रहा है। हम चाहते हैं कि जब भी यूज़र जो है ना एम्प्टी चीज़ें सेंड करे, यहाँ पे इनपुट एम्प्टी करे, तो यहाँ पे उसको जो है ना क्या मिले, हेलो ना मिले, उसको यहाँ पे एक एरर शो हो जाए कि आप जो है ना प्रॉपर अपना नेम इंटर करो। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, अगेन जाएंगे वी एस कोड के अंदर और यहाँ पे जो है ना हम एक फंक्शन जो हमने ये क्रिएट किया है हैंडल ग्रेटिंग मैसेज का, इसके अंदर हम जो है ना कंडीशन पास कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जो है ना मैं पास करूँगा इसको जो है ना मैं कट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे मैं इफ़ कंडीशन लगाता हूँ। इफ़ कंडीशन में जो है ना हम जो हमारे पास एम्प्टी स्पेस यूज़र एंटर करेगा, जैसे कि मैंने यहाँ एम्प्टी स्पेस एंटर किए, क्लिक किए तो हमें हेलो मिल रहा है, ठीक है। रिलोड करता हूँ, देखो हमें हेलो मिल रहा है। इसको भी हमने जो है ना सेट करना है, तो मैं यहाँ से जो है ना कंडीशन लगाऊंगा इफ़ जो हमारे पास नेम आ रहा है डॉट ट्रिम, ठीक है, ट्रिम फंक्शन यूज़ करूँगा, जो हमारे पास एम्प्टी वाइट स्पेसेस आएंगी उनको ट्रिम कर देगा, ठीक है। अब उसके बाद जो है ना इसमें हम राइट कर देंगे एरर को। तो यहाँ पे मैं जो है ना एरर को सेट करने के लिए, उसके एरर के लिए जो है ना यहाँ पे मैं एक चीज़ राइट करूँगा, यानी कि यूज स्टेट का यूज़ करूँगा, जिसके अंदर मैं सबसे पहले एक वेरिएबल बना लेता हूँ एरर नाम से। उसके अंदर जो है ना मैं एक फंक्शन भी कर लेता हूँ सेट एरर, जो एरर को बाद में मैं सेट करने के लिए यूज़ करेंगे, और यूज स्टेट में इसकी इनिशियल जो वैल्यू हमारे पास आएगी वो एम्प्टी स्ट्रिंग आएगी, ठीक है। अब यहाँ पे हम क्या करते हैं, एरर को सेट कर देते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे राइट करता हूँ सेट एरर, और एरर के अंदर हम कोई भी मैसेज यहाँ पे डिस्प्ले करा देते हैं, प्लीज़ इंटर और सॉरी मैं स्पेलिंग जो है सही राइट कर लूँ, इंटर ऑफ वैलिड नेम। अब उसके बाद जो है ना सेट ग्रेटिंग के अंदर जो भी वैल्यू आएगी उसको यहाँ पे हम एम्प्टी कर देंगे, एम्प्टी स्ट्रिंग। Then else के पार्ट के अंदर हम यहाँ पे क्या राइट करेंगे, एल्स के अंदर जो है ना सबसे पहले हमें जो कोड मैंने कट किया था सेट ग्रेटिंग का, यानी कि ये चीज़ अगर नहीं होगी तो ये वाला पार्ट हमारे पास रन हो जाएगा, और इसमें हम जो एरर हमारे पास जो एरर आ रहा है इसको भी हम जो है ना यहाँ पे कर देंगे सेट एरर यहाँ पे एम्प्टी। देन उसके बाद जो हमारे पास जो सेट नेम आ रहा है, यानी कि इनपुट के अंदर जो नेम हमारे पास यहाँ पे राइट होके आ जाता है, यानी कि जैसे मैं राइट करता हूँ हेलो और ग्रेड पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे हेलो आ रहा है और यहाँ पे भी हेलो आ रहा है। तो हम चाहते हैं कि ये हेलो जो है ना यहाँ से रिमूव हो जाए जब यहाँ पे हमें वैल्यू डिस्प्ले हो। तो वो हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो है ना सेट नेम जो होगा अगेन उसको सेट नेम को यहाँ पे एम्प्टी स्ट्रिंग यहाँ पे कर देंगे, ठीक है। अब एक और चीज़ करेंगे यहाँ पे, अब यहाँ पे जो है ना जैसे हम नेम इंटर करते हैं तो यहाँ पे हैंडल इनपुट हो रही है, तो यहाँ पे भी हम जो है ना एरर को ज़ीरो कर देंगे, यानी कि एम्प्टी स्ट्रिंग कर देंगे। मैं पास करता हूँ इस तरह, ठीक है, यहाँ तक हमारा काम हो चुका है। अब उसके बाद जो है ना हमें एक और चीज़ यहाँ पे करनी होगी, हम जाते हैं जो है ना डिज़ाइन के अंदर, जहाँ पे हमें जो है ना इनपुट फील्ड के अंदर यहाँ पे हम वैल्यू राइट करेंगे और वैल्यू के अंदर जहाँ पे हम अपना नेम वेरिएबल जो है ना उसको एंटर कर देंगे, ठीक है। एंड नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो है ना हम इसको एच टू को अब रिमूव करते हैं, क्योंकि हमें अब इस तरह जो है ना डेटे को शो नहीं करना, हमें एरर भी शो कराना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इसको सेव करता हूँ, तो अगेन आपको यहाँ पे दिखाता हूँ, अगर मैं यहाँ पे कोई एरर सेंड करता हूँ, एम्प्टी है, इसको मैं सेंड करता हूँ तो हमें एरर यहाँ पे शो नहीं हो रहा, तो एरर को भी हमने शो कराना है। तो मैं यहाँ पे बी एस कोड में जाऊँगा और यहाँ पे आई टू को यहाँ से रिमूव कर दूँगा और यहाँ पे मैं राइट करूँगा greeting and this one H two, और इसके अंदर जो है ना यहाँ पे हम राइट कर देंगे ग्रेटिंग को, ठीक है, और इसको यहाँ पे क्लोज भी कर देते हैं। उसके बाद जो है ना अगेन मैं यहाँ पे राइट करूँगा एरर एंड यहाँ पे एंड ऑपरेटर का यूज़ करूँगा, देन यहाँ पे मैं पी टैग यूज़ करूँगा और पी टैग के अंदर यहाँ पे हम स्टाइल भी कर लेते हैं इसको, तो स्टाइल, उसके बाद जो है ना इसके अंदर मैं राइट करूँगा कलर, जो इसका कलर होगा ना वो हमारे पास क्या हो जाएगा, रेड हो जाएगा, ठीक है। और इसके अंदर हम वैल्यू कौन सी शो कराएंगे जो हमारे पास यहाँ पे एरर में सेट हो जाएगी, ठीक है। एरर के अंदर जो वैल्यू सेट हो रही है ये वाली सेट हो रही है, प्लीज़ इंटर अ वैलिड नेम, तो इसको यहाँ पे हम शो करा देंगे। तो यहाँ पे मैं राइट कर दूंगा एरर, ठीक है। यहाँ तक काम हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे भी मैं आपको बता देता हूँ कि ये मैंने क्या चीज़ राइट किया है। जैसे कि यहाँ पे ये चेक करेगा, अगर हमारे पास जो है ना एम्प्टी स्पेस आ रही है इनपुट के अंदर, ठीक है, नल वैल्यू आ रही है, या हमारे पास जो है ना एम्प्टी स्ट्रिंग आ रही है, तो वो ये वाली जो है ना जो हमारे पास स्टेटमेंट है इसको रन कर देगा। अगर वो चीज़ नहीं आ रही, हमारे पास जो है ना इनपुट के अंदर कोई चीज़ है, नेम है, तो वो ये वाली स्टेटमेंट को रन कर देगा, ठीक है। तो मैं अगेन जाता हूँ ब्राउज़र के ऊपर और यहाँ पे देखो मैं इसको रीलोड करता हूँ और अगेन यहाँ पे देखो मैं राइट करता हूँ हनी, क्लिक करता हूँ ग्रेट मी, यहाँ पे हेलो हनी आ चुका है, अहमद राइट करता हूँ, हेलो अहमद आ चुका है, ठीक है। हमारी एप्लीकेशन प्रॉपरली वर्क यहाँ तक कर रही है। उसके बाद जो है ना यहाँ पे मैं राइट करता हूँ, अगर फ्री यानी कि वाइट स्पेस यहाँ पे मैं देता हूँ तो क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देखो वाइट स्पेस जैसे मैंने यहाँ पे दिए हैं तो उसने कहा है कि प्लीज़ इंटर पहले नेम। उसके बाद जो है ना अगेन इसको मैं रिलोड करता हूँ और इसके अंदर जो है ना यानी कि एम्प्टी इनपुट जो है फील्ड जो है ना सबमिट करा देता हूँ यहाँ पे। यहाँ पे देखो प्लीज़ इंटर पहले नेम, तो यहाँ पे जो है हमें से जो है ना नेम मांग रहा है, ठीक है। और अगेन यहाँ पे राइट मैं करता हूँ हनी, तो यहाँ पे चेक करो हमारे पास जो है ना हमारी एप्लीकेशन प्रॉपरली वर्क कर रही है। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। So thanks for watching and share with your friend and I will see you in the next video. और इसका कोड जो है ना आपको मेरे गिटहब अकाउंट पे मिल जाएगा। Again thanks for watching and I will see you in the next video.